So hey guys welcome welcome back to my YouTube channel and basically मुद्दे पे आते हैं। सो, आज है छोटी Diwali एंड अभी मैं मोमबत्तियाँ लगा के ही हटी हूँ। और सीधी सी बात यह है आप सोच रहे होंगे ये एक Diwali preparation vlog है एंड मैं सीधा छोटी Diwali पे इसको क्यों शूट कर रही हूँ। बट मेन बात यह है मैंने किसी भी चीज़ का इंट्रो नहीं शूट करा मैंने पूरे व्लॉग में कुछ बोला नहीं सिर्फ वॉइस ओवर किया हुआ है। वो इसलिए क्योंकि मार्केट में इतनी आवाज़ आती है तो मैं कुछ बोल तो सकती नहीं थी। और इंट्रो इसलिए क्योंकि Diwali की shopping ना हमने फटाफट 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 की है एंड एक तो मैंने किया रात में ट्यूशन से आते हुए और एक मैंने किया सुबह सुबह दोनों दीदी के साथ जाके किया। सो, मैंने इंट्रो तो किया नहीं था एंड मैं इसलिए अभी बोल रही हूँ। सो vlog पूरा शूट कर रखा है मैंने, एडिट कर रखा है, मैं सिर्फ अभी इंट्रो कर रही हूँ वो भी छोटी Diwali पे। और Diwali का vlog भी आएगा जल्द ही। सो, बिना किसी देरी के अब सीधा vlog को शुरू करते हैं।
गाइज़ अभी मैं आ चुकी हूँ लोकल मार्केट में, जो कि मेरी ट्यूशन से बहुत पास है एंड मैं दीदी के साथ सीधा ट्यूशन से यहीं आई हूँ। सो, जो भी Diwali के लिए चाहिए होगा वो मैं यहाँ से लेने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो हमें वही rangoli के लिए colours चाहिए, है ना, कुछ डोर पे लाइक लटकाने का चाहिए जो कि बहुत सुंदर लगे, तो वो यहाँ से लेने वाले हैं हम। और फिर colours तो मेरे को रफ़ रफ़ से लग रहे थे तो मैंने यहाँ से तो नहीं लिए, बट यहाँ पे बहुत सही लग रहे थे colours, तो हमने यहाँ से colours लिए। एंड जो डिज़ाइन वाली छलनी वगैरह होती है तो हमने दो वो ली थी। सो ये बहुत अच्छा लग रहा था देखने में, तो इसलिए हमने ये ले ली। और colours वाला काम तो हो गया। सो मेरे को Diwali पे कुछ पहनने के लिए भी चाहिए था, तो मैंने क्लोथ्स की भी shopping की थी। तो मैंने एक तो ये वाली पैंट ली जो कि टाइट थी, और एक ये पर्पल वाला kurta लिया जो कि लूज़ था, बहुत बढ़िया। <laughs> तो दोनों में से कोई भी मेरे काम नहीं आया, इसलिए हमको दोनों को वापस करना पड़ा। बाय the way अब टेंशन में मैं खा रही हूँ रोटी एंड बची हुई मैगी। तो अगले दिन फिर से जाएंगे हम और उसको रिटर्न करके आएंगे। एंड ये हमने डोर पे लटकाने के लिए लिया है जो कि बहुत सुंदर लग रहा है। और colours में मैंने छः colours लिए हैं और ये दोनों छलनियाँ ली हैं डिज़ाइन वाली। एंड ये छः colours तो काफ़ी हैं, बट फिर मुझे याद आया कि वाइट कलर भी तो चाहिए था आउटलाइन वगैरह जो भी करने के लिए, तो वो मुझे बाद में लेके आना पड़ेगा, तो फिर वो बाद में देखेंगे। बाकी मेरे को इन सब में से सबसे प्यारे तो ब्लू और ग्रीन कलर लग रहे थे क्योंकि वो दोनों मेरे फेवरेट colours हैं एंड बड़े प्यारे लग रहे थे ये सिक्स colours. और अब शिफ्ट करते हैं अगले दिन की सुबह पे। तो सुबह सुबह हम पहुंच चुके थे मार्केट में दोबारा से, और ये दूसरे वाली मार्केट है, यहाँ पे और भी बहुत सारा सामान है। यहाँ फ्लावर्स हैं और सुंदर सुंदर चीज़ें हैं। तो यहाँ पे लाइक सही है सब कुछ, बट हमें फ्लावर्स तो नहीं चाहिए थे क्योंकि हमें कुछ और चाहिए था, तो फिर हमने फ्लावर्स तो नहीं लिए। तो फिर हम निकल गए किसी और दुकान पे, और हमें ना छोटी छोटी मूर्तियाँ भी चाहिए थी जो कि बहुत प्यारी लगती हैं। तो यहाँ पे थी बहुत सारी, और यहाँ पे सुंदर सुंदर candles भी थी। मतलब ऐसा लग रहा था सब कुछ ख़रीद लो, बट नहीं खरीद सकते सब कुछ, इतने पैसे नहीं है। से हमने ज़्यादा कुछ तो नहीं लिया, बस एक दो सामान लिया था, वो मैं आपको घर जाके दिखाऊंगी। बाकी यहाँ पे भी वही सेम चीज़ है, rangoli वाली छलनियाँ हैं एंड यहाँ पे ड्रीम कैचर्स भी हैं, थोड़े ट्रेडिशनल टाइप के। तो ड्रीम कैचर्स तो हमारे पास हैं, बहुत सारे हैं ऊपर से, तो फिर वो नहीं हमने लिए। एंड यहाँ पे हम मूर्तियाँ देखने आ चुके हैं जो कि हमें लेनी थी, तो वो भी मैं आपको घर जाके दिखाऊंगी हमने कौन सी वाली ली। और ये तो सबसे क्यूट लग रहे थे जो ट्रांसपेरेंट वाली मूर्तियाँ होती हैं, तो हमने मीडियम साइज़ लिया इसका तो। एंड आगे भी बहुत ज़्यादा सुंदर सामान था, मतलब यहाँ पे जो जो डोर के लिए लिया था ना हमने, वैसी वैसी चीज़ें थी, तो वो भी हम लेंगे। और ये बॉटल्स वाले rangoli के colours हैं, तो जो कि हमने ले ही लिए हैं, तो इनका तो कुछ नहीं करना हमें। बाकी यहाँ पे भी बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें लगी हुई हैं, तो फिर मन कर रहा है सारी ले लो। और ऐसी ऐसी चीज़ हमें लेनी है डोर के लिए, तो हम देख रहे हैं वही। और candles भी यहाँ बहुत सुंदर हैं, वो भी ले सकते हैं हम। बट फिर हमारा मूड चेंज हो गया था कि नहीं candles तो नहीं लेनी, कुछ और लेते हैं। बाकी इतनी सुंदर candles थी ना यहाँ पे, जो एक वाटर फ्लोटिंग candles वगैरह होती हैं वो भी थी यहाँ। सो गाइज़ अब मैं दिखाती हूँ आपको मूर्तियों में तो हमने ये चीज़ लिया है अपने मंदिर के लिए। एंड ये दोनों ट्रांसपेरेंट मूर्तियाँ इतनी क्यूट लग रही हैं। और ये शिव जी की जो है छोटी सी मूर्ति जिसमें लिखा हुआ है आदि योगी, एंड ये भी बहुत अच्छी है। सो, बाकी हम खाने के लिए पिज़्ज़ा एंड बर्गर लेके आए थे क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी। सो, इसको फिनिश करने के बाद चलते हैं छत पे। एंड शाम तो हो ही चुकी थी हमें आते आते, तो छत पे जाके मैं दिखाऊंगी आपको कि हम photoshoot कैसे करते हैं Diwali के टाइम पे। एंड हम पहुंच चुके हैं छत पे और यहाँ पे मेरे सारे friends आए हुए हैं और हम मस्ती कर रहे थे और मैं तन्वी का photoshoot कर रही थी एंड ये तीनों यहाँ पे पता नहीं क्या कर रहे हैं। तो फिर रात हो चुकी थी एंड मैं अभी भी photoshoot ही कर रही थी तन्वी का। सो, इतना सुंदर लग रहा है ये lights वगैरह हैं एंड पूरा photoshoot. और Diwali के दिन भी हमने फ़ोटोज़ वगैरह खींची थी। सब कमेंट करके फटाफट बता दो कि ये डोर कैसा लग रहा है और इसके नीचे ही हम rangoli बनाने वाले हैं।
So guys if you like this vlog make sure hit that like button and मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना आपको कौन सा पार्ट इस व्लॉग का सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। एंड सबसे मेन बात तो ये है गाइस कि मेरे सब्सक्राइबर्स 500 के करीब होने वाले हैं। अभी मेरे कुछ 444 हैं 445 और जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो एंड मेरे को सपोर्ट करो गाइस जल्दी से जल्दी। और मेरे को ज़रूर बता देना ये कैसा लग रहा है, मैं दिखाती हूँ सो गाइज़ मैंने अभी सिर्फ यहाँ तक ही मोमबत्तियाँ वगैरह लगाई हैं क्योंकि आज छोटी Diwali है ना तो Diwali के दिन पूरा भर के लगाएंगे इसको कल। एंड नीचे भी लगाएंगे, ऊपर भी लगाएंगे, हर जगह लगाएंगे मोमबत्ती। तो अभी तो बस यहीं लगाई है, बाकी आप बता दो ये कैसी लग रही है, कमेंट में पक्का बताना।
सो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब करना इस चैनल को एंड उसके साइड में बेल आइकन होगी उसको भी ज़रूर क्लिक कर देना ताकि आपको हर व्लॉग की नोटिफिकेशन जल्दी जल्दी मिल जाए और आप जल्दी से जल्दी मेरे व्लॉग्स देख लो। That's it for today's vlog. Thanks for watching.